11th question देखते है हमारे पास इसमें क्या matrix है सेम 2 cross 2 की हमें matrix मिली है जिसमें R1 में element है 2 minus 6 और R2 में element है 1 और minus का 2 इसमें भी applying ERO करेंगे A is equal to IE की form में हमने क्या कर दिया हमारे पास यहां पर 2 है इसे 1 बनाना पड़ेगा इसे कैसे बना सकते है simply क्या करा हमने R1 में operation लगा है R1 minus R2 तो 2 minus 1 किता देदेगा 1 देदेगा minus 6 minus minus का 2 है तो क्यों हो जाएगा प्लस हो जाएगा तो minus 6 plus 2 किता देदेगा minus का 4 देदेगा minus plus minus हो जाएगे और sign किसका आएगा minus का आएगा और यहां पर जो भी numbers है वो as it is उत्रेंगे यहां पर हमने कोई changes नहीं किया और यहां पर करेंगे R1-R2 1-0 1 दे देगा 0-1 किता है देगा और यह सारी element as it is रहेंगे अब इसके बाद क्या करना है इस 1 को क्या करना है 0 बनाना है तो इसमें क्या operation लगा है R2 में क्या करेंगे R2-R1 कर देगे simply 1-1 किता है देगा 0 दे देगा और यहाँ पर किता है प्लस का 2 आ जाएगा और यह A as it is रहेगा तो हमारे पास क्या आ गया है 1 0 आ गया है अब क्या करना है इस 2 को क्या करना है 1 बनाना है simple सा है क्या करेंगे 1 upon 2 of R2 कर देगे नहीं R2 में हम क्या कर रहें 1 upon 2 से multiply गरे 2 से 2 cancel हो जाएगा 1 मिल जाएगा यहाँ पर पहले से 0 यह 0 हो जाएगा और 1 और minus 4 as it is उतरेंगे is equals to 1 minus 1 as it is और यहाँ पर क्या जाएगा minus का 1 by 2 2 upon 2 किता 1 मिल जाएगा अब इसके बाद हमें क्या करना है 1 आ गया 0 आ गया 1 आ गया अब minus 4 की जबब पर 0 रहना है यह भी क्या easy है इसमें क्या करेंगे R1 में क्या करना है R1 plus 4 of R2 कर देंगे क्योंकि यहाँ पर पहले से क्या है minus का 4 है इसलिए प्लस करेंगे और यहाँ पर क्या है R2 में 1 है तो minus 4 plus 4 किता हो जाएगा 0 हो जाएगा और यहाँ पर क्या चेंज जाएगा उसके बाद हम कहा मिलेगा A inverse मिलेगा तो R1 में हमने क्या लगाना है R1 plus 4 of R2 लगाना है तो R1 कितना हमारी पास 1 है और R2 कितना है minus 1 by 2 है तो 1 minus 4 by 2 यानी कितना 1 minus 2 कितना देगा minus का 1 देदेगा ऐसे ही हहां पर क्या है R1 कितना है minus 1 है minus 1 plus 4 multiplied by R2 किता है 1 ही है तो माइनस 1 प्लस 4 यानि 4 माइनस 1 किता है देगा 3 दे दे और माइनस 1 बाइ 2 1 एज़ इस उत्रहेंगे तो यह अब क्या आगया हमारे पास A inverse निकल के आगया है इस matrix का जो हमें question में दियागा था इसके बाद next question करते है जो है question number 12 अब 12th question है हमारे पास A matrix दिये इसमें element है R1 में 6 minus 3 और R2 में minus 2 और 1 है A is equals to IA रखेंगे elementary row operations same तरीका A is equals to IA के form में हमने रख दिया अब यहां पर हमारे पास क्या है 6 है इस 6 को क्या करना है 1 बनाना है तो R1 में हमने 1 by 6 of R1 कर दिया तो यह होगए हमारे पास 1 और यह कितना हो जाएगा minus 3 by 6 और minus 2 और 1 करेंगे as it is उतरेंगे is equals to one upon कितना जाएगा 6 और यह 0 upon 6 कितना जाएगा 0 जाएगा यह है 1 upon 6 है तो हो जाएगा 0 और यह कितना 1 as it is उतरेंगे अब इसके बाद क्या operation करेंगे minus 2 को हमें क्या करना है 0 बनाना है अब इससे करने के लिए करेंगे R2 में हम operation लगाएंगे क्या R2 plus 2 R1 इससे होगा क्या R2 का है minus 2 है plus 2 multiplied by 1 करेंगे तो minus 2 plus 2 किता देदेगा 0 देदेगा और अगर हम यही operation इसमें भी हमें लगाना पड़ेगा क्योंकि R2 में हमें लगाएं तो 1 में भी करना पड़ेगा तो 1 में करेंगे जब हम R2 किता है 1 है 1 plus 2 multiplied by minus 1 by 2 तो यह किता देगा 2 multiplied by 1 by 2 है तो वो किता देगा 1 देदेगा और minus का है तो 1 minus 1 solve करने पे यह भी क्या दे रहा है 0 यानि कि जब हमने क्या करा left hand side पे left hand side है यहां पर जो भी matrix थे इसमें हमने changes करें हमें बनाना क्या था identity matrix बनाना था बट जब हमने एक operation लगाया तो क्या हुआ पूरी की पूरी रो क्या होगी जीरो हो गई है जसमें क्या होगा पूरी की पूरी रो क्या हो जाएगी जीरो हो जाएगी कि यह कॉल्म 0 होता है तो क्या हो जाता है कि उसका inverse क्या होता है exist नहीं करता है तो यहां पे क्या हूँ पूरी की पूरी जो還是 row है एक operation लगाने के बाद यह जीरो हूँ गयी तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे we have all zeros in second row of matrix on left hand side तो left hand side में जो matrix है हमारे पास वहाँ पर क्या होगी है R2 row में सारे ही element क्या होगी है 0 होगा है so A inverse does not exist तो इसका जो A inverse है वो क्या होगा exist नहीं करेगा तो इस तरीके से करना है यह question अब इसके बाद next question करते है question number 13